सुनहरे अंडे की कहानी। एक बार की बात है, एक किसान के पास एक अनोखा हंस था जो प्रतिदिन एक सोने का अंडा देता था। अब उस अंडे को बेचकर दोनों पति पत्नी बड़ी आसानी से अपना जीवन यापन किया करते थे। अंडे ने किसान और उसकी पत्नी को अपनी दैनिक जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त धन उपलब्ध कराया। ऐसा कई वर्ष बीत गए, किसान और उसकी पत्नी बहुत देर तक सुखी रहे। हाँ, लेकिन एक दिन किसान ने मन ही मन सोचा, हम एक दिन में सिर्फ एक अंडा ही क्यों लें? हम उन्हें एक साथ क्यों नहीं ले सकते और ढेर सारा पैसा क्यों नहीं बना सकते? अपनी इस सवाल को किसान ने अपनी पत्नी को अपना विचार बताया और वह इस मूर्खता से सहमत भी हो गई। फिर अगले दिन जैसे ही हंस ने अपना सुनहरा अंडा दिया, किसान ने तेज चाकू से उस हंस को मार डाला। जब उसने हंस को मार डाला, उसने अब उस हंस के सारे अंडे पाने की सोची। उसके सभी सुनहरे अंडे पाने की उम्मीद में उसका पेट काट दिया। लेकिन जैसे ही उसने पेट खोला, उसे केवल उसमें खून ही मिला। किसान को जल्दी ही अपनी मूर्खतापूर्ण गलती का एहसास हुआ और वह अपने खोए हुए संसाधन पर रोने लगा। जैसे जैसे दिन बीतते गए, किसान और उसकी पत्नी और भी गरीब होते गए। अब उन्हें उनकी लोभ का एहसास होने लगा कि वो कितने मनहूस और कितने मूर्ख थे। सीख। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि आपके सोचने से पहले कभी कार्य न करें। हमेशा सोच विचार करके कार्य करना चाहिए।